नमस्कार दोस्तों एक वार फिस्ट स्वागत है आपका एपी क्लासिस के इस न्यू वीडियो में दोस्तों UPTED 2018 एक्जाम खतम हो चुका है आंसर सीड भी आ चुकी है और उसके साथ साथ जैसे ही आंसर सीड है आपतियों की भरमार भी हो चुकी है और बहुत सारी प्रशनों पर अभी हर्थियों ने अपने साक्षों के साथ उन पर PNP के mail ID जो दी थी उस पर आपतियां दर्ज कराई है तो बहुत सारी आपतियां पहुँच चुकी हैं अब बहुत सारे इसमें प्रशन उड़ रहे हैं कि किसका सही है किसका गलत है क्या है और कितने नंबर बढ़ेंगे इसको फाइदा और किसको नुकसान होगा मतलब कितने नंबर वाले सेफ हैं, कौन लोग अपने आपको सेफ मान के चले और कौन लोग सिक्षक भरती, अगामी जो सिक्षक भरती है उसमें बैठेंगे और सिक्षक बनेंगे तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करेंगे एक-एक पॉइंट से जो एक-पॉइंट उठ रहे हैं, अब भ्यरतियों के मन में जो प्रस्ण पूछ रहे हैं लगातार और उनके मन में संसय बना हुआ है कि कितने प्रस्ण टोटल गलत हैं और कितने पे कॉमान नंबर मिल सकते हैं, कितने पे क्या होगा, कैसे आंसर सीट है फिर ये मामला कहां, कैसा रुख लेगा, ये भवेज सही तै करेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले प्रस्ण से, जो पहला प्रस्ण जो अब्यरतियों के मन में आ रहा है कि नंबर किसके बढ़ेंगे, बहुत से अब्यरति पूछ रहे हैं, कि सर हमने साक्ष नहीं भेज पाया, तो हमारे ये नंबर नहीं बढ़ेंगे, क्या मतलब कि जिन लोग ने साक्ष भेज दिया है, सिर्फ उनके ये नंबर बढ़ेंगे, ऐसा कुछ ऐसा विर्यूमर चल रह जारी होगी, जैसा कि सभी को पता है कि रिवाइज जब उत्तरमाला जारी होगी, और जो भी उसका डिसीजन लिया जाएगा, कॉमन नंबर कितने दिया ही मिलेंगे, या उनकितने प्रशनों को हटाया जाएगा, या कैसे उनका जो भी होगा, तो फाइदा सभी को होगा, ऐ उनी का मेल आइडी उन्होंने ले लिया, हाँ भाई, इतना यही रोल लंबर है, बस इसको ही देना है, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, तो ये बात मन से बिलकुल भ्रहम निकाल दीजिए, कि जिन लोगों ने साक्ष नहीं भेजे हैं, पिन पी के उनके नंबर नहीं बढ़े है, जो मैं अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों को दे रहा हूं, वो ये है कि नंबर बढ़ेंगे, तो सभी के बढ़ेंगे, कम होंगे तो भी सभी के कम होंगे, बढ़ेंगे तो भी समगे, जो भी जैसला लिया जाएगा, उत्तरमाला पे उनको प्रशनों पर वो इनने नंबर बढ़ सकते हैं, ये बहुत बड़ा प्रशन है, क्योंकि यहां पर बहुत सारी अभ्यर्थी ऐसे हैं, जो बाउंडरी लाइन पे हैं, बाउंडरी लाइन पे मतलब कि 80 पे भी हैं, बन्दर, SC, ST, OBC की बात करूं तो 80 वाले, 79 वाले, और जनरल में अगर मैं ब बात करूं, तो 80 वाले, 85 वाले, 86 वाले, 87, 88, 89 ऐसे अभ्यर्थी भी हैं, जो बहुत ही चिंतित हैं अपने भविष्ट को लेके, किजी कारणों से उनका पेपर जो भी कारण रहे होंका नहीं हो पाया, और वो जस बाउंडरी लाइन पे हैं, तो अब उनको बहुत ही चिंत चाह रहे थे, लेकिन कहीं और लग गया, तो ऐसे भी बहुत सारी गलतियां होई हैं, तो देखिए मैं आपको बतागूं कि जो PNP में, जो लगवक, जो साक्षी का जो भेजा गया है, वो बहुत सारी लोगों ने भेजे हैं, बीस भेजे हैं, किसीने बाइस भेजे हैं, कि लेकिन actual fact जो निकल कर आ रहा है सामने, actual fact दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ, वो जो प्रशन है, वो केवल 11 से 12 हो रहे हैं, ऐसे प्रशन हैं, जो actual जिनका साक्ष है, और जो बास्तम में गलत हैं, या जिनके एक से अधिक आंसर हैं, या उत्तरमाला में जो प्रशन पूछा ग भेज दिये हैं, तो उसका कोई मतलब नहीं बनता देखें दोस्तों, जो एक analysis report आई है, वो ये है कि 10 से 12, मतलब 11 से 12, maximum 13 जा सकता है, इसे उपर नहीं जाएगा, इतने नमबर जो है, इतने प्रशनों का जो है, उन पर आपत्ती है, मतलब reasonable आपत्ती जो है, वो इतने नमब हो जाएगा, देखें दोस्तों, इसमें बहुत बड़ी एक analysis है, analysis यह है कि आपने भी देखी होगी, आपने भी उत्तर माला चेक की होगी, और आपने बहुत साई लोगों ने भी आपत्तियां भीजी होगी, तो कुछ प्रशन ऐसे हैं, जिनके double answers है, जो paper में दिये गए, जो बरतवांदाश्टी महिलायोग की अध्यक्ष जो पूछा गया था, फिर सीखने के वक्रवाला जो है, उसका उत्तर ही नहीं है उसमें, तो इस प्रकार के जो प्रशन है, जिसे सीखने के वक्रवाला, इसमें आपको common number मिलेगा, तो क्योंकि इसमें उसमें option ही नहीं है, ठीक है, अब जिसमें एक या दो से हैं, उन पे दो वाले option में भी common number मिल सकता है, तो जो दो वाले option निकल के आ रहे हैं, वो तीन से चार आ रहे हैं, और जो नहीं आ रहे हैं, उसके बाद अब आप जो मतलब उसमें answer है, लेकिन कुछ और हो गए है, मतलब जैसे किसी का तीस इसरा है, यह answer option उसमें सही बताया है, लेकिन आपके second मार दिया है, तो यह भी संसोधित उत्तरमाला जब जारी होगी, जैसे मान लीजिए, कि आपने C लगाया था, आपने अपने साथ C लगाया, आप बोल ले हैं, भाई, इसका answer C है, लेकिन जो PNP दोरा उत्तरमाला जार आपको, तो इस प्रकास से अगर देखा जाए, तो ऐसे प्रशनों की जो संख्या जिन पर common number मिल सकते हैं, वो उन 11 बारा में से कुछ ऐसे प्रशन आ रहे हैं, लगवग आप यह मानगे चलिए, चार से पांच नंबर जो हैं, तीन भी हो सकता है, लेकिन mostly तीन नहीं होगा, चार से पांच इसलिए मैं फोकस कर रहा हूँ, चार से पांच नंबर पर इसलिए बोल रहा हूँ, कि जो चार से पांच नंबर हैं, वो आपको common number मिल सकते हैं, यहाँ पर यह जो clear report आ रही है, चार से पांच नंबर जो हैं, वो common number मिल सकते हैं, बाकी जो लोग 10, 12, 15 बोल ल और है नहीं नंबर करते हैं एक सामने अ रहा है बात करते घैंसको होगा और और अब को पुछेंगे लिक्रान में कामन नंबर receivers मैं ला मुझां होके दो सोचेंगे जब नहीं उत्तर कुंजी जारी होगी तो अभी जो उत्तर कुंजी में आपके option सही लग रहे हैं कुछ प्रस्ण ऐसे होंगे जिनके options change होंगे तो वहाँ पर आपके number घट भी सकते हैं घटने का sense, इंदा sense मेरे कहने का मदलब एक analysis ले लेते हैं मान लीजे suppose आपके 110 marks हैं आपके जब 110 marks हैं आपत्ती हुई है टोटल लगवक 11 से 12 प्रशनों पर मान लीजे 12 प्रशनों पर आपत्ती बिलकुत सही PNP मानती है कि हाँ 12 प्रशनों पर आपत्ती हुई है और उसमें से 6 प्रशन जो ऐसे हैं उनका वो answer बदलती है ठीक है दोस्तों और चार प्रशन ऐसे हैं जिनका वो common number दे देती है तो अब आपके थे पच्चान में आपके थे 110 में से आपके साथ चुछे साथ नंबर थे जो उसने answer बदल दिये वो आपके कम हो गए तो कि अभी दोस्तों आपके result जा रही नहीं हुआ है कॉपिया चेक हुई नहीं है अभी यह जो process है जो आप common number की बात कर रहा है यह exam के बात की बात कर रहा है जैसा कि यूपिटेक 2017 में हुआ था सब को common number मिल गए लेकिन वो बात में मिलेते कॉपिया चेक होने के बाद result आउट होने के बाद यहाँ पर अभी कॉपिया चेक नहीं हुई है result नहीं आया है तो यहाँ पर आपके number घटवर भी सकते हैं यहाँ पर यह मत सोचिए कि number अगर बढ़ेंगे तो सब बढ़ेंगे आपको फाइदा ही होगा नुकसान भी हो सकता है बहुत से लोगों को तो कहने का मतलब यह है कि अगर आपके 110 number है और उसमें से 7 से 8 प्रशन जो हैं उसने उसके options बदल दिये सास से 8 प्रशन के option बदल दिये तो आपके वह गलत हो गये मतलब 110 में से 8 नमबर आपके चले गए तो 110 में से जब आपके 8 नमबर चले गए तो बच्चे आपके 102 नमबर बच्चे हैं और 4 नमबर common दे दिये तो 102 और 4 को कर दिया तो कितने हो गए 106 नमबर अभी आपके पह करती है इसमें सिर्फ टीटी में पास होना है इसलिए ज्यादा चिंता करने की बात नहीं है आप लुकों को कि हमारे नंबर घट रहे हैं दो में कुछ नुकसान होगा यूपी टैट 2018 में जो आपकी जो सिक्षक भरती आने वाली है जिसका विग्यापन आने वाज अभी को पत चाहिए आपके 110 हों 120 हो 130 140 हो वही उसको भी वही सिक्षक पात्ता परिच्छा देनी है जो आपका 90 मार्क्स वाला देगा अगर वही सिएस्टिक वार्ट करें तो 82 वाला है तो वही 82 हो 90 हो 100 हो 130 हो उसमें भी वही पेपर देगा तोकि इसका कोई भी नंबर आपर एड नहीं जो फाइनल जो पिछली बार हुआ था कि सिक्षक पात्ता परिच्छा के 60% मार्क्स जुड़े थे और 40% अकेडेमिक के जुड़े थे तो टैट के कोई भी मार्क्स नहीं जुड़ने है इसलिए जहां पर जादा चिंता गरने की जरुवत नहीं है तो जो लोग पास हो गए हैं और उनके नमबस अच्छे हैं और जो बाउंडरी लाइन पर मैं तो यह कह रहा हूँ कि जो आप अगर 4-5 नमबर पर अगर आपके पासिंग मार्क्स से कम है तो आप सिक्षक पात्ता परिच्छा की तयारी सुरू कर दें दोस्तों क्योंकि यहां पर जो होना था वो हो है क्योंकि वहां पर उसके 60% मार्क्स जिसना की पिछली वाज उड़े थे हाना कि अभी इस वार का विज्यापन नहीं आया है कि क्या रहेगा लेकिन जो एलोकेशन ऑफ मार्क्स था जैसा था बैसा ही रहेगा तो 60% मार्क्स स्कोर करना मतलब बहुत अच्छे से आपको स्क पर आपको मास्ति माल्स जादा से चला लाने पड़ेंगे तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतने फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद